नमस्कार विद्यार्थी मित्र हो मी प्रशांत जाधव. आज आपण या सेशनमध्ये पाहणार आहोत इयत्ता आठवीमधील कविता झुळूक. या कवितेची प्रश्न उत्तरे. तर पहिला प्रश्न आहे सानुल्या झुळकेच्या इच्छा. म्हणजे हा सब क्वेश्चन आहे. मुख्य जो प्रश्न आहे तो आकृती पूर्ण करा. तर या प्रश्नाचे उत्तर आपण पाहणार आहोत. काय काय इच्छा आहेत त्या सानुल्या झुळकेच्या? तर बाजारात नदीकाठी बागेत पडक्या वाड्यापाठी जिचे मन ओढ घेईल तिथे जावे असे झुळकेला वाटते. यानी उसे जहाँ अच्छा लगता है वहाँ वो झुलुक जाएगी। झुलुक यानी हवा का झोंका। तो अगला पॉइंट हम देखेंगे। कधी हळूहळू थांबत थांबत तर कधी चाहूल घेत घेत कधी रमत गमत तर कधी झेपावत इकडे तिकडे मुक्तपणे फिरावे। यानी उसे ऐसा अच्छा लगता है कि हलू हलू धीरे धीरे जाना उसे अच्छा लगता है और उसके बाद बिना किसी रुकावट के उसे घूमना अच्छा लगता है। कळीला हळुवार स्पर्शून कळीला हळुवार स्पर्शून तिचा सुगंध सर्वत्र पसरावा। और कली को नाजुक स्पा नाजुक सा स्पर्श करके नाजुक सा स्पर्श करके उसकी गंध हर ओर बिखेरना चाहती है ये झुळूक। और उसके बाद झऱ्यांची झुळझुळ गाण्याची एखादी अर्धवट गुणगुणलेली ताण चौफेर पसरावी। झरा झरने की जो झुलझुल है और गाने की जो तान है यानी <clears throat> लकीर वो चौफेर पस पसारने की वो कोशिश करती है। उसके बाद हिरव्यागार शेतात निळ्याशार नदीवर मऊशार तरंग निर्माण करत जावे। हिरव्यागार शेतात यानी जो हरा भरा खेत है उस खेत पर जो नीले कलर की नदी है उस पर वो तरंग निर्माण करना चाहती है। वेळूच्या वनात बासुरीच्या बासुरीचा आवाज करीत कणसाशी हितगुज करावे। वेलू के वन में अलगुज का आवाज़, अलगुज यानी बांसुरी का आवाज़ करते हुए वो कुछ गप्पे मारना चाहती है। डोहात बकुळ फुलांचा तर नदी काठावर जांभळांचा सडा पाडावा। जो डोह है जहाँ पर पानी है उस पानी में बकुल फूल का वर्षाव वो करना चाहती है या जाम्भुल का वो सड़ा वहाँ पर बिखेर देना चाहती है। दमल्या भागल्या व्यक्तीच्या चेहऱ्यावर तजेला प्रसन्नता आणावी। और जो थका हुआ इंसान है, काम कर करके थका हुआ इंसान है, उसके चेहरे पर वो मुस्कान लाना चाहती है, प्रसन्नता लाना चाहती है। अब सेकंड क्वेश्चन हम देखेंगे। आकृती पूर्ण करा। सानुल्या झुळकेच्या प्रवासाचे स्वरूप। तो उस उसके प्रवास का जो स्वरूप है वो हम देखेंगे। पहला जो है थबकत जावे, थबकत यानी हळू हळू, यानी हलू हलू धीरे धीरे, हिंदी में इसे धीरे धीरे कहते हैं, धीरे धीरे। ओके, ये पहले क्वेश्चन का आंसर यानी पहला पॉइंट है। उसके बाद कानोसा घेत, कानोसा घेत यानी आहट लेते हुए। उसके बाद रमत गमत यानी घूमते घूमते। और उसके बाद थेट भरारी घेत, स्वर मन ओढ घेईल तिकडे। थेट थेट यानी डायरेक्ट, जो हम डायरेक्टली हम जाते हैं तो उसे थेट भरारी कहते हैं। यहाँ तक आपको समझ में आया? तो मैं यहाँ पर ये ये क्वेश्चन ख़त्म करता हूँ। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे अब।